Amazon को अपने Voice Assistant Alexa में आई एक गंभीर गरवडी को दूर करने के लिए अपडेट करने को मजबूर होना पड़ा है साथ ही उसने इस खामी के लिए लोगों से माफी भी मागी है असल में इसके Eco Voice Assistant ने अमेरिका में एक 10 साल की बच्ची को सलहा दी कि वो अपने Phone Charger को किसी चालू Electric Board में आधा लगाए और फिर बाहा रह गए हिस्से को सिक्के से चुए इससे पहले उस बच्ची ने किसी किये जाने वाले चैलेंज की मांग Alexa से की थी Alexa की इस खतनाक सलहा को उस बच्ची की मान ने सोशल मीडिया पर शेयर किया उसके बाद सोशल मीडिया पर Amazon और उसके इस Virtual Assistant Technology की जम कर आलूचना होने लगी उस बच्ची की मान क्रिस्टीन ने इस खतना को ट्विटर पर लिखा हे भगवार मेरी दस साल की बच्ची ने हमारे एको पर Alexa से अभी एक चुनौती देने को कहा तो देखिए उसने क्या कहा इसके बाद क्रिस्टीन ने Alexa आप का एक स्क्रीन शॉट शेयर किया इसमें आक्टिविटी सेक्षन में मुझे करने के लिए एक चैलेंज दो के तहत लिखा था मैंने वेबसाइट पर इसे पाया अवर कम्यूनिटी नाउ डॉट कॉम के अनुसार चैलेंज साधारन है अपने फोन चार्जर को किसी चालू इलेक्ट्रिक सॉकेट में आधा लगा कर बाहर रह गए हिससे को सिक्के सिच हुए उन्होंने इस बारे में आगे कहा हम फिजिकल एजुकेशन के एक टीचर के दिये कुछ फिजिकल चैलेंज कर रहे थे बाहर का मौसम खराब था मेरी बेटी ने ऐसे ही एक और चैलेंज की मांग की इसके बाद अलेक्सा ने किसी वेबसाइट पर पड़े ऐसे चैलेंज को खोच कर उन्हें दे दिया असल में सिक्का धातु का होता है जो विजली का सुचालक होता है चालू एलेक्ट्रिक बोर्ट में लगे चार्चर में इसे डालने पर जानलेवा जटका, आग और दूसरे हाथ से होने की खत्रे हो सकते हैं जानकारों के अनुसा ऐसे हाथ सो में उंगलियों या पूरे हाथ के जलने या उसके उड़ने का खत्रा होता है अमेरिका के अगनिश्रमन अधिकारियों ने भी ऐसे जानलेवा चैलेंज का खुल कर विरूद किया है इसके बाद Amazon ने अपने Voice Assistant Technology की खामी के लिए माफी मागी है उसने माना ये घातक हो सकता है अमेरिका की क्रिस्टीन ने हमें बताया कि उनकी बेटी ने बीते शुक्रवार को Alexa से एक चैलेंज मांगा था जिसके जवाब में Alexa ने ऐसी सलहा दी BBC को भेज़े अपने बयान में Amazon ने बताया कि भविश्र में Alexa को ऐसी गतिविद्यों से दूर रहने के लिए उसने उसे अपडेट कर दिया है उनके लिए उपभोकताओं का भरोसा बहुत माइनी रखता है